Hello and welcome everyone, आप सभी का हमारे एजुकेशनल प्लेटफॉर्म Competition Community पर एक बार फिर से स्वागत है। आज के अगर हम सेशन की बात करें तो रीजनिंग का प्रैक्टिस सेट नंबर दो होने वाला है। यहाँ पे आज आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पे कि हम लोग SSC CGL 2021 की अगर बात करें तो 16 अगस्त के थर्ड शिफ्ट में पूछे गए प्रश्न पत्र को हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। बात करें अगर प्रीवियस सेशन की तो प्रीवियस सेशन में आप में से बहुत सारे स्टूडेंट हमारे साथ जुड़े और बहुत सारे बच्चों के जो कमेंट थे वो काफ़ी कह सकते हैं कि सीरियसली ले रहे हैं एग्जाम को, कहीं ना कहीं जो उनकी तैयारी है काफ़ी बेहतरीन तरीके से चल रही है। और जो लोग अभी तक ऐसा नहीं कर रहे हैं, यानी कि जो बच्चे हमारे साथ साथ क्वेश्चन नहीं बनाते चल रहे हैं या जिनके अभी भी कुछ टॉपिक्स के लेक्चर बचे हुए हैं, उनके लिए भी मेरा यही सजेशन होगा कि एटलीस्ट आप इस पर्टिकुलर सेशन की अगर हम बात करें, जो भी प्रैक्टिस सेशंस आपको प्रोवाइड कराए जा रहे हैं, फिर चाहे वो किसी भी सब्जेक्ट का हो, रीजनिंग का हो, मैथ्स का हो, इंग्लिश का हो, या फिर आपके जीएस सब्जेक्ट से रिलेटेड आपको प्रैक्टिस सेशन प्रोवाइड कराया जा रहा है, तो हर एक सब्जेक्ट के सेशन में आपको पेन और कॉपी साथ लेकर के बैठना है। साथ ही साथ आपका जो रिस्पॉन्स है वह भी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं, जिससे हम जान सकें कि आपकी तैयारी में जो हर्डल्स हैं वो कहाँ पे आ रहा है, और जिससे हम लोग आपको अपकमिंग सेशन यानी उसके बाद के अगर हम सेशन की बात करें तो उसके बाद के सेशन में उससे रिलेटेड जो भी आपकी प्रॉब्लम है कहीं ना कहीं आपको सुझाव दे पाएँ। तो बात कर लेते हैं आज के सेशन की। आज हम लोग यहाँ पे थोड़ा सा लास्ट सेशन में मैंने बेसिक कॉन्सेप्ट भी डिस्कस किया क्वेश्चन के साथ, तो थोड़ा फटाफट से यहाँ पे क्वेश्चन बनाने का हम लोग प्रयास करेंगे। चलिए बात कर लेते हैं क्वेश्चन की। तो पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ चुका है। क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो बोला जा रहा है नीचे दी गई आकृति में कागज के एक टुकड़े को मोड़ने का क्रम और उस मुड़े हुए कागज को काटने का तरीका दर्शाया गया। यानी कि अगर हम क्वेश्चन की बात करें तो इतना पढ़ के हमें समझ में आ गया कि क्वेश्चन किस पर बेस्ड है, पेपर कटिंग एंड फोल्डिंग पर बेस्ड क्वेश्चन है। तो हमारा अप्रोच क्या होना चाहिए यहाँ पे, तो मैंने आप लोगों को सिखाया है कि लास्ट फोल्ड पे हम लोग क्या करते हैं, मिरर लगाते हैं। लास्ट फोल्ड की अगर हम बात करें तो लास्ट फोल्ड आपको यहां से दिखाई दे रहा है और इस हिस्से को जिसको हमने मोड़ा है ये कितने भाग को कवर कर रहा है, अगर आप ध्यान दें तो ये केवल और केवल आपके इस भाग को कवर कर रहा है। यानी कि अगर हम बात करें टॉप मोस्ट एलिमेंट जो कि आपका ट्रायंगल है और जो बॉटम मोस्ट एलिमेंट जो कि आपका एक सर्कल दिखाई दे रहा है, ये दो एलिमेंट कहीं भी इस कटिंग वाले हिस्से में जिसको हमने फोल्ड किया इसको कवर अप करते हुए दिखाई नहीं दे रहे। बाकी अगर हम मिरर की बात करें तो मिरर के पास वाला इमेज आपको मिरर के पास बनता हुआ दिखाई देगा इस प्रकार से। तो आंसर की अगर हम बात करें तो क्लियरली यहाँ पे आप आंसर मार्क कर सकते हैं। यानी कि अगर हम बात करें यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए की तो ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, पूछे गए प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, पूछे गए प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। जबकि बी की बात करें तो बी में यहाँ पे आपको ट्रायंगल दिखाई दे रहा है जिसके कारण से एलिमिनेट हो रहा है, और यहाँ पे आपको सर्कल दिखाई दे रहा है जो कि यहाँ पे कवर अप होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा फोल्डिंग वाले हिस्से में। इसी प्रकार आप सी को भी एलिमिनेट कर सकते थे और डी को भी आप क्या कर सकते थे, एलिमिनेट कर सकते थे। तो काफी आसान सा क्वेश्चन था। बात करेंगे यहाँ पे अगले पूछे गए प्रश्न की।
अगले दिन मैं प्रश्न की बात करूं तो बोला है निम्नलिखित वेन आरेख में उन परिवारों की संख्या दर्शाई गई है जिन्होंने तीन अलग अलग स्थानों श्रीनगर, शिमला और गंगटोक की यात्रा की है। उन परिवारों की संख्या कितनी है जिन्होंने श्रीनगर, शिमला और गंगटोक में से कम से कम दो स्थानों की यात्रा करी है। तो यहाँ पे आप वेन डायग्राम में क्लियरली देख सकते हैं कि जो ये वाला हिस्सा है ये किसको दर्शा रहा है। जैसे अगर हम बात करें सेवन की तो सेवन आपको जो है वो दर्शा रहा है किसको, गंगटोक और श्रीनगर के यात्रा करने वाले व्यक्तियों की संख्या को। इसी प्रकार अगर हम शिमला और श्रीनगर की बात करें तो 22 इनको दर्शा रहा है और 5 की बात करें तो गंगटोक और शिमला की यात्रा करने वाले व्यक्तियों की संख्या को दर्शा रहा है। अब यहाँ पे ध्यान देने वाली बात यह कि बोला गया है कम से कम दो स्थानों, एटलीस्ट टू। इंग्लिश की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपको एटलीस्ट टू दिखाई दे रहा है, यानी कि एटलीस्ट का मतलब यह है कि कम से कम दो हो, दो से अधिक भी हो सकता है। इट मीन्स अगर हम पंद्रह की बात करें तो पंद्रह व्यक्ति ऐसे हैं जिन्होंने तीनों स्थानों की यात्रा की, यानी कि श्रीनगर, शिमला और गंगटोक। तो अगर हम बात करें कम से कम उन व्यक्तियों की संख्या की जिन्होंने एटलीस्ट दो स्थानों की यात्रा करी है तो 22 प्लस पाँच सत्ताईस प्लस सात चौंतीस प्लस पंद्रह की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपका आंसर बनेगा चौंतीस पाँच उनतालीस दस उनचास, यानी कि forty nine. Option number D आपका क्या बनेगा, करेक्ट आंसर बनेगा पूछे गए प्रश्न के लिए। आसान सा क्वेश्चन है, बस आपको कहीं ना कहीं लैंग्वेज को समझना है और लैंग्वेज पर बेस्ड मैंने बहुत ही डिटेल में आपको जानकारी बताई कि एटलीस्ट, एटमोस्ट, फिर चाहे वो आपका क्यूब एंड क्यूबॉइड का चैप्टर रहा हो या सिटिंग अरेंजमेंट में इस प्रकार से जो भी आपको स्टेटमेंट्स देखने को मिले, तो मैंने हर एक जगह पे आपको लैंग्वेज की इंपॉर्टेंस बताई है और लैंग्वेज में कैसे आपको कंफ्यूज नहीं होना है, एग्जामिनर किस प्रकार से आपको कंफ्यूज करने का प्रयास करेगा, तो ये सभी बातें हम लोग ऑलरेडी सीख चुके हैं। चलिए बात करेंगे यहाँ पे अगले पूछे गए प्रश्न की। अगला प्रश्न आपका नंबर सीरीज पर बेस्ड क्वेश्चन है, तो फटाफट से यहाँ पे हम लोग डिफरेंस की बात कर लेंगे। थर्टी सेवन एंड फिफ्टी टू की अगर हम बात करें तो सैंतीस पाँच बयालीस और दस बावन, यानी कि यहाँ पे आपको पंद्रह का अंतर देखने को मिल रहा है। यहाँ पे अगर हम बात करें तो आपको बाईस का अंतर देखने को मिल रहा है। यहाँ पे अगर हम बात करें तो आपको तीस का अंतर देखने को मिल रहा है और यहाँ पे अगर हम बात करें तो आपको उनतालीस यानी कि थर्टी नाइन का अंतर देखने को मिल रहा है। अब अगर हम यहाँ पे डिफरेंस के डिफरेंस की बात करें तो क्लियरली देख सकते हैं यहाँ पे आपको सेवन का डिफरेंस नजर आ रहा है, यहाँ पे आपको एट का डिफरेंस नजर आ रहा है। इन द सेम वे यहाँ पे आपको नाइन का डिफरेंस नजर आ रहा है, यानी कि अगला जो होगा वो कितने का होगा, वो टेन का डिफरेंस होगा। टेन प्लस थर्टी नाइन करोगे तो वैल्यू मिल जाएगी कितनी, forty nine. And one forty nine plus one forty three को जब आप ऐड करेंगे तो वैल्यू मिल जाएगी यहाँ पे वन नाइनटी टू, जो कि आपको ऑप्शन नंबर डी में क्लियरली दिखाई दे रहा है। यानी कि प्रश्नों को आप काफी आसानी से बना सकते हैं, बस आपको जो अप्रोच बताया गया उस अप्रोच को आपको क्या करना है, फॉलो करना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो जैसे कि पहले सेशन में मैंने आपको बताया था कि नंबर्स की अगर हम बात करें तो कैलकुलेशन कहीं ना कहीं आपकी थोड़ी सी फास्ट होनी चाहिए। इसके अलावा अगर हम बात करें तो दिए गए नंबर्स को आपको पहचानना है कि ये किस पर्टिकुलर नंबर का परफेक्ट स्क्वायर है या इसके आसपास का नंबर है। तो जैसा कि यहाँ पे आप देख पा रहे हैं 444 की अगर हम बात करें तो 21 का स्क्वायर कितना होता है 441, और प्लस अगर हम यहाँ पे 4 कर दें तो वैल्यू कितनी मिल जाएगी 445। इन द सेम अगर हम 24 के स्क्वायर की बात करें तो कितना होता है 576, और इसमें यदि हम क्या करते हैं प्लस फोर करते हैं तो वैल्यू हमें कितने मिल जाएगी 580 मिल जाएगी, जो कि आपको क्लियरली ऑप्शन नंबर डी में बनता हुआ दिखाई दे रहा है। तो आसान सा क्वेश्चन था, लॉजिक को लेकर के यहाँ पे कोई डिफिकल्टी नहीं होने वाली, इसको आप ओरली बना सकते हैं, आपको इवन कॉपी पेन की भी आवश्यकता नहीं पड़ेगी। बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की, जो कि आपका मैथमेटिकल ऑपरेशंस पर बेस्ड क्वेश्चन है। तो हम बात करेंगे यहाँ पे प्रायोरिटी ऑर्डर की, जहाँ पे डिवीजन में आपको डिवाइड करने पर वैल्यू आपको पॉइंट में मिलेगी, उस ऑप्शन को आप क्या करेंगे होल्ड करेंगे। इक्वल्स टू में मैंने आपको बताया है लास्ट वाले को पहले प्रायोरिटी देनी है। तो यहाँ पे अगर हम बात करें पहले ऑप्शन की तो पहले ऑप्शन को हम लोग करेंगे होल्ड। सेकंड ऑप्शन की अगर हम बात करें तो थर्ड नंबर पे डिवीजन का साइन आपको दिखाई दे रहा है, यानी कि 63 डिवाइड बाई 9 करोगे तो आपको एक होल वैल्यू मिलेगी, यानी कि हम इस ऑप्शन के साथ में जाएंगे। इस ऑप्शन के साथ में अगर हम जाते हैं तो यहाँ पे हो जाएगा आपका माइनस, यहाँ पे हो जाएगा आपका प्लस, यहाँ पे हो जाएगा multiply, then minus, then plus, then equals to. यहाँ पे अगर हम इसको सॉल्व करते हैं तो बोर्ड मास का रूल हम लोग यहाँ पे फॉलो करेंगे। तो सबसे पहले क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे तो वैल्यू मिल जाएगी यहाँ पे अपने को सेवन, सेवन इंटू क्या करना है इलेवन करना है, माइनस करना है सिक्स प्लस थ्री, यानी ब्रैकेट को पहले सॉल्व करेंगे बोर्ड मास के अकॉर्डिंग, फिर हम क्या करेंगे डिवाइड करेंगे देन मल्टीप्लाई। तो यहाँ पे अगर हम बात करें सिक्स प्लस थ्री की वैल्यू कितनी मिल जाएगी हमें नाइन मिल जाएगी, इक्वल्स टू का यहाँ रहेगा नाइन्टी, ये हो जाएगा थर्टी सिक्स माइनस का फोर्टीन प्लस, थोड़ा सा चलिए यहाँ से स्पेस ले लेते हैं, तो ये हो जाएगा आपका थर्टी सिक्स माइनस फोर्टीन और ये वैल्यू हो जाएगी आपकी प्लस में। तो क्लियरली आप देख सकते हैं इलेवन इंटू सेवन करोगे तो वैल्यू मिल जाएगी सेवेंटी सेवन। सेवेंटी सेवन में आप क्या करना है यहाँ पे प्लस थर्टी सिक्स कर देना है, सेवेंटी सेवन में आपको कर देना प्लस थर्टी सिक्स और इसके बाद में आपको कर देना है माइनस का फोर्टीन और माइनस का नाइन, यानी कि ये वैल्यू बन जाएगी माइनस ट्वेंटी थ्री। तो यहाँ पे बचेगा आपका प्लस का थर्टीन, यानी कि सेवेंटी सेवन प्लस थर्टीन करोगे तो क्लियरली वैल्यू आपको नाइन्टी बनती हुई दिखाई देगी, यानी कि यही आपका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। तो इस प्रकार से आप अपना समय बचा पाएंगे प्रायोरिटी ऑर्डर को अगर आप फॉलो करते हैं तो। चलिए बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न आपका कोडिंग डिकोडिंग पर बेस्ड क्वेश्चन है। अगर हम बात करें प्रश्न की तो and is written as C L P F. तो ए प्लस टू की बात करें तो सी मिल जाएगा, और अगर हम यहाँ पे डी प्लस टू की बात करें तो एफ मिल जाएगा। एन की अगर हम बात करें तो माइनस टू प्लस टू। देखिए काफी आसान सा क्वेश्चन है, देख करके ओरली बनाने वाला प्रश्न है। यहाँ पे प्लेस वैल्यू चाहो तो आप लिख लो। यहाँ पे आपको दिया गया है सी, फिर दिया गया है इस प्रकार से एल, पी और फिर आपको दिया गया है एफ। तो अगर हम यहाँ पे बात करें तो चार से हो जा रहा है छः, यहाँ पे हम बात करें तो एक से हो जा रहा है तीन, यहाँ पे फोर्टीन इसकी वैल्यू है तो फोर्टीन माइनस टू करोगे तो मिल रहा है ट्वेल्व और प्लस टू करोगे तो मिल रहा है आपको सिक्सटीन। इसी प्रकार आपको अगले वर्ड में भी देखने को मिल रहा है नॉर के लिए, यानी कि पूछा किसके लिए गया है, बट के लिए। तो बट में बी प्लस टू करोगे तो मिल जाएगा क्या, डी। डी आपको दो विकल्पों में दिखाई दे रहा है। और लास्ट की बात करें तो टी प्लस टू करोगे तो मिल जाएगा वी, जो कि आपको केवल और केवल ऑप्शन नंबर बी में बनता हुआ दिखाई दे रहा है। बाकी यू के लिए इक्कीस माइनस दो करोगे उन्नीस और इक्कीस प्लस दो करोगे तेईस, प्लेस वैल्यू यहाँ पे एस और डब्ल्यू की बनती हुई आपको दिखाई दे रही है। बात करेंगे अगले पूछे गए प्रश्न की। अगले प्रश्न की अगर हम बात करें तो खराब और अच्छा विलोम शब्दों की हम बात करें या विपरीतार्थक शब्दों की हम यहाँ पे बात करें तो इसी प्रकार अगर हम बात करें खाना बदोश, खाना बदोश जिसके रहने का कोई स्थान नहीं होता, अलग अलग जगहों पर जो सर्वाइव करने के लिए भटकते रहते हैं, ठीक है। तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पे अगर हम विपरीत अर्थक शब्द की बात करें तो खाना बदोश बेघर तो आपके क्या हो जाएंगे, सिनोनिम्स हो जाएंगे। इसी प्रकार अगर हम बात करें केयरलेस तो केयरलेस भी नहीं होगा, निशाचर भी नहीं होगा, यहाँ पे एक ही आपका ऑप्शन बचता है सेटल्ड, जो कि आपको ऑप्शन नंबर डी में क्लियरली दिखाई दे रहा है। बात कर लेंगे अगले पूछे गए प्रश्न की। कमेंट करना बिल्कुल नहीं भूलना है, कितने प्रश्न आपके सही हुए, तैयारी आपकी कैसी चल रही है ज़रूर बताएं। किन प्रश्नों में आपको दिक्कत हो रही है, आ, कहीं पे अगर आपको लगता है इंप्रूवमेंट की आवश्यकता है तो इसको भी आप लोग हमारे साथ में डिस्कस करेंगे। अगले क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो ब्लड रिलेशन पर बेस्ड आपको क्वेश्चन दिखाई दे रहा है। क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो दिया गया है pointing to the photograph of a girl Raghav said. Raghav girl के बारे में बताता है she is my father's mother's daughter's only brother's daughter. यानी कि अगर बात करें यहाँ पे my word, तो my word आपको किसके लिए दिखाई दे रहा है, राघव के लिए दिखाई दे रहा है। इस पे मैंने बहुत डिटेल में चर्चा करी है। अगर हम बात करें चैप्टर की तो ये हो जाएगा आपका राघव। अब राघव के फादर यानी कि राघव के हो गए पिता, की मदर यानी कि राघव की दादी, की डॉटर यानी कि राघव की बुआ, के इकलौते भाई यानी कि अगेन हम आगे किसके, राघव के फादर की बात कर रहे हैं, की डॉटर यानी कि राघव की सिस्टर की यहाँ पे बात हो रही है। जो गर्ल है वो कौन है, राघव की सिस्टर है। तो अगेन यहाँ पे देखिए राघव के फादर के मदर यानी राघव की दादी की बेटी यानी कि राघव की बुआ के इकलौते भाई यानी कि राघव के पापा के पुत्री यानी कि राघव की सिस्टर। क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो पूछा जा रहा है how is Raghav father related to that girl's mother. इस लड़की की माता की अगर हम बात करें तो इस लड़की की माता राघव के पिता से किस प्रकार संबंधित है। तो यानी कि अगर हम बात करें How how is Raghav's father related to that girl's mother. इस लड़की की माता से राघव के फादर किस प्रकार संबंधित है? तो आंसर की अगर हम बात करें तो क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी यानी कि हस्बैंड। क्लियर? आसानी से बना सकते हैं। आपको फैमिली ट्री में मैंने बताया कि किस प्रकार से स्ट्रक्चर हमें बनाना है। लैंग्वेज की अगर हम बात करें तो his, her, he, she किसके लिए आता है, माई किसके लिए आता है, हर एक चीज़ पर डिटेल में हम लोगों ने चर्चा की हुई है। बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। अगले प्रश्न की अगर हम बात करें तो जैसे कि बोला गया डेंटिस्ट कहाँ मिलेगा आपको? हॉस्पिटल में मिलेगा। उसी प्रकार आपको यहाँ पे दिए गए पेयर में से पहचानना है कि कौन इस प्रकार के रिलेशन को क्या कर रहा है, रिप्रेजेंट कर रहा है। यानी कि दंत चिकित्सक कहाँ मिलेगा? अस्पताल में मिलेगा। तो इंजीनियर क्या करता है? डिजाइन बनाता है। डॉक्टर क्या करता है? ट्रीटमेंट करता है। प्रोफेसर की अगर हम बात करें तो यूनिवर्सिटी में क्या होता है? प्रोफेसर रहता है। यानी कि अगर हम बात करें प्रोफेसर और यूनिवर्सिटी, इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का क्या हो जाएगा? सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट वन आपको दिया गया है क्रिमिनल पुलिस स्टेशन। तो क्रिमिनल आपके जेल में होते हैं, पुलिस स्टेशन में आपको पुलिसकर्मी मिलेंगे। चलिए बात करें अगर अगले क्वेश्चन की तो अल्फाबेटिकल सीरीज पर बेस्ड क्वेश्चन है। यहाँ पे हम सीधे सीधे बात करेंगे किसकी? प्लेस वैल्यू की। तो क्लियरली देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है बोर्ड और यहाँ पे आपको कोई भी चेंजेस दिखाई नहीं दे रहे। यानी कि इस प्रकार के अगर हम प्रश्न की बात करें तो इस प्रकार के प्रश्न को भी मैंने डिस्कस किया हुआ है सीरीज के Part-02 में। तो अगर आप लोगों ने सीरीज का Part-02 नहीं देखा तो जरूर देखें, क्योंकि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे कि एग्जाम में इस प्रकार से प्रश्न आपको देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पे अगर हम बात करें चेंजेस की तो चेंजेस कहाँ हो रहे हैं? जैसे कि अगर हम बात करें नेक्स्ट जब हम स्टेप में जा रहे हैं तो यहाँ पे लास्ट जो आपका एलिमेंट है वो क्या हो जा रहा है, उसका अपोजिट लेटर यहाँ पे देखने को मिल रहा है। इन द सेम वे जब इसके बाद हम अगले स्टेप में जा रहे हैं तो जो आपका सेकंड लास्ट एलिमेंट है यानी कि आर का अपोजिट क्या होता है, आई होता है। तो यहाँ पे हमें चेंज देखने को मिल रहा है। इट मीन जब हम इसके नेक्स्ट स्टेप की बात करेंगे तो यहाँ पे एक अपोजिट यानी कि हमें क्या देखने को मिलेगा, जेड देखने को मिलेगा। तो आंसर की अगर हम बात करें तो बी ओ जेड आई और डब्ल्यू हो जाएगा। और इसको आप वेरीफाई कैसे कर सकते हैं कि जब इसके नेक्स्ट स्टेप में जाएंगे तो ओ का अपोजिट एल यहाँ पे आपको बनता हुआ दिखाई दे रहा है। तो आंसर की अगर हम बात करें तो B O Z I W, option number A will be the right answer for the given question. चलिए अगला क्वेश्चन ओपन डाइस से है। यहाँ पे आपको बोला गया ए अक्षर वाले फलक के विपरीत वाले फलक पर कौन सा अक्षर होगा, तो सीधे सीधे आप आंसर मार्क कर सकते हैं ऑप्शन नंबर ए। काफी आसान सा क्वेश्चन है, यहाँ पे कोई भी कठिनाई नहीं होने वाली है। चलिए बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। जैसा कि मैंने आपको प्रीवियस सेशन में बताया कि कुछ क्वेश्चन यहाँ पे आपको डायरेक्टली ही मैथ से देखने को मिल रहे हैं, जो कि आपके रीजनिंग सेक्शन में पूछे गए प्रश्न हैं। तो मैंने आपसे कहा भी था कि इस प्रकार के प्रश्नों को कहीं ना कहीं जो आपके मैथ्स के एक्सपर्ट यानी कि सौरभ सर आपके साथ में डिस्कस करेंगे, लेकिन अब गलती से क्वेश्चन आ ही गया है तो चलिए डिस्कस कर लेते हैं। तो क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो बोला है when a number x multiplied to its next number the product is 1260। तो अगर आप लोगों ने मैथ्स में इनइक्वालिटी पढ़ा हो तो हम क्या करते थे, इस प्रकार के नंबर्स का फैक्टर करते थे, जहाँ पे तोड़ने पे, जोड़ने पे इतना आना चाहिए, घटाने पे इतना आना चाहिए। तो जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं x multiplied to its x next number, यानी कि दो कॉन्जिक्यूटिव नंबर्स का जो यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन हमें प्राप्त हो रहा है वो क्या मिल रहा है हमें, 1260 मिल रहा है। तो इसको अगर हम ब्रेक करें और हमें दो कॉन्जिक्यूटिव नंबर्स मिल जाए तो यहाँ से हम x की वैल्यू आसानी से फाइंड कर सकते हैं। तो ब्रेक करें अगर यहाँ पे तो तरीका वही इनइक्वालिटी वाला मैं अपना रहा हूँ, हालांकि इसका बेसिक तरीका एलसीएम निकाल करके भी आप कर सकते हैं। तो अगर हम बात करें ये फोर से डिविजिबल है तो फोर से इसको हम काटेंगे तो फोर थ्री ज़ा हो जाएगा ट्वेल्व, फोर वन ज़ा हो जाएगा फोर, बचेगा आपका टू, और फोर फाइव ज़ा हो जाएगा ट्वेंटी, यानी कि तीन सौ पंद्रह को जब हम चार से गुणा करेंगे तो वैल्यू मिलेगी हमें बारह सौ साठ। लेकिन यहाँ पे दो कॉन्जिक्यूटिव नंबर्स अभी नहीं बन रहे हैं। तीन सौ पंद्रह को हम यहाँ पे पाँच से काट सकते हैं तो ये छः बार में जाएगा तीस और तीन बार में जाएगा पंद्रह, ये हो जाएगा पाँच और यहाँ पे हमारा चार एज it is बना हुआ है। अब सिक्सटी थ्री की अगर हम बात करें तो इसको भी हम दो भागों में बांट सकते हैं, नाइन हो गया इंटू सेवन हो गया, ये हमारा यहाँ पे आ गया पाँच और ये हमारा चार एज it is बना हुआ है। क्या इन नंबर से हम दो कॉन्जिक्यूटिव नंबर्स बना सकते हैं? नाइन फोर ज़ा थर्टी फाइव, सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव। तो देखिए दो कॉन्जिक्यूटिव नंबर्स हमें मिल चुके हैं, यानी कि अगर हम बात करें नाइन फोर ज़ा की तो ये बनेगा आपका थर्टी सिक्स और सेवन फाइव ज़ा की तो बात ये बनेगा हमारा थर्टी फाइव। यानी कि अगर इसको हम x मान लें तो x को जब हम इसके नेक्स्ट नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें वैल्यू कितनी मिल जाएगी, ट्वेल्व हंड्रेड सिक्सटी वैल्यू हमें यहाँ पे बनती हुई दिखाई देगी। अब आगे की अगर हम बात करें तो बोला है when number x is added to number y the total of one hundred six is obtained, यानी कि एक सौ छह में से अगर हम यहाँ पे क्या घटा दें, पैंतीस को घटा दें तो हमें क्या मिल जाएगी, y की वैल्यू मिल जाएगी। यानी सिक्स में से फाइव जाएगा तो वन आएगा, टेन में से यहाँ पे आपका थ्री जाएगा तो आएगा सेवन। यानी कि अगर हम बात करें y की वैल्यू की तो y की वैल्यू हमें मिल चुकी है कितनी, seventy one. Find the value of y, assume numbers to be positive. ठीक है, तो अगर हम बात करें तो y की वैल्यू हमें बताना था और y की वैल्यू यहाँ पे हमें मिल चुकी है, तो आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि seventy one will be the right answer for the given question. चलिए बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की, जो कि आपका फिगर सीरीज पर बेस्ड क्वेश्चन है। फिगर सीरीज की अगर हम बात करें तो जब हम इसके नेक्स्ट स्टेप में मूव करते हैं तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि जो आपका लास्ट एलिमेंट था वो आपको फर्स्ट एलिमेंट के तौर पे दिखाई दे रहा है, जबकि बाकी के एलिमेंट्स की अगर हम बात करें तो बाकी के जो एलिमेंट्स बच गए हैं, यानी कि बाकी के बचे जो चार एलिमेंट्स हैं, इनका आपको क्या दिखाई दे रहा है, तो वाटर इमेज बनता हुआ दिखाई दे रहा है। इसी प्रकार इसके नेक्स्ट स्टेप की जब हम बात करेंगे तो जो आपका लास्ट एलिमेंट था वो आपका एज इट इज, यानी कि जो लास्ट एलिमेंट है वो आपको एज इट इज दिखाई दे रहा है, जबकि जो बचे हुए चार एलिमेंट हैं इनका आपको क्या दिखाई दे रहा है, वाटर इमेज बनता हुआ दिखाई दे रहा है। यानी कि जब हम बात करेंगे इसके नेक्स्ट स्टेप की तो जो लास्ट एलिमेंट है वो आपको एज इट इज दिखाई देगा, यानी कि ऑप्शन नंबर सी, तो यहीं से क्या हो जाएगा आपका एलिमिनेट हो जाएगा। बात कर लेते हैं हम बचे हुए चार एलिमेंट की, तो इनका क्या बनना चाहिए, वाटर इमेज बनना चाहिए, यानी कि ऑप्शन नंबर ए भी क्या हो जाएगा, एलिमिनेट हो जाएगा।
बच गया आपका ऑप्शन नंबर डी और सी। तो डी और सी में यहाँ पे अगर हम बात करें फर्क कहाँ है, तो देखो सबसे पहले मिलेगा आपको क्रॉस, क्रॉस के बाद मिलेगा आपको स्टार, स्टार के बाद मिलेगा आपको ये सर्कल वाला, यानी कि आंसर क्या हो जाएगा option number B for the given question. तो इस पर्टिकुलर क्वेश्चन के लिए आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी बनता हुआ दिखाई दे रहा है। इसको भी आप यहाँ से एलिमिनेट कर सकते थे, यहाँ पे दो आपको सिमिलर डायरेक्शन में एलिमेंट्स दिखाई दे रहे हैं। चलिए बात करेंगे अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न आपका सिलॉक्स पर बेस्ड है। इसके बाद में आपको हिंदी में भी सेम क्वेश्चन देखने को मिलेगा। तो फटाफट से क्या करेंगे, स्ट्रक्चर बनाएंगे। स्ट्रक्चर की अगर हम बात करें तो बोला जा रहा है ऑल डांसर्स आर टैलेंटेड, सारे के सारे डांसर्स क्या है, टैलेंटेड हैं। फिर आपको बोला है सम गर्ल्स आर डांसर्स, कुछ गर्ल्स क्या है, डांसर्स हैं। कंक्लूजन की अगर हम बात करें तो बोला है सम गर्ल्स आर टैलेंटेड, कुछ गर्ल्स क्या है, टैलेंटेड हैं। तो बिल्कुल ये आपका कंक्लूजन यहाँ पे करेक्ट होता हुआ दिखाई दे रहा है। नेक्स्ट वन की अगर हम बात करें ऑल टैलेंटेड आर गर्ल्स, तो हम क्या बोलेंगे, कांड से। ऑल गर्ल्स आर टैलेंटेड की अगर हम बात करें तो ये भी क्या हो जाएगा आपका, कांड से हो जाएगा। यानी कि आंसर की अगर हम बात करें तो आंसर हो जाएगा आपका ओनली कंक्लूजन वन फॉलोज, यानी कि option number C. Same question आपका यहाँ पे हिंदी में भी अवेलेबल है। सिलॉग्स का अगर क्लास आपने लोगों ने नहीं किया है तो बिल्कुल बेसिक कॉन्सेप्ट पर बेस्ड ये क्वेश्चन है। क्लास करने के बाद आप क्वेश्चन लगाएंगे तो आपको आसानी से समझ में आएगा। बाकी जिन लोगों ने किया है तो बताइएगा कि सिलॉग्स के क्वेश्चन का आंसर कितने लोगों के करेक्ट आए हैं। चलिए हिंदी में प्रश्न आपके सामने, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। यहाँ पे हम बात करेंगे नंबर ऑफ ट्रायंगल्स की, काउंटिंग ऑफ फिगर्स पर बेस्ड आपका क्वेश्चन है। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए कुछ बेसिक तरीका है जिससे आप आसानी से सेपरेट सेपरेट गिन सकते हैं। बाकी मैंने आपको वन फिगर टू फिगर करके भी तरीका बताया है, इतना आपको करने की आवश्यकता नहीं। आप क्लियरली मैं जहां जहां पे स्ट्रक्चर ड्रॉ कर रहा हूं उस एरिया को आप लोग वॉच करेंगे। यानी कि अगर हम बात करें इस हिस्से से, तो इस हिस्से से हमें कितने ट्रायंगल बनते हुए दिखाई देंगे, तो इस हिस्से से हमें तीन ट्रायंगल बनते हुए दिखाई देंगे। इसके अलावा अगर हम बात करें इस हिस्से से, तो इस हिस्से से भी हमें कितने ट्रायंगल बनते हुए दिखाई देंगे, तीन ट्रायंगल, यानी कितने हो गए, तीन और तीन छह। इसके बाद अगर मैं बात करूं तो इस हिस्से से अगर हम बात करें तो इस हिस्से से भी हमें कितने ट्रायंगल बनते हुए दिखाई देंगे, तो इस हिस्से से भी हमें तीन ट्रायंगल बनते हुए दिखाई देंगे, यानी कि अगेन प्लस थ्री, यानी कितने हो गए, नौ ट्रायंगल हो गए। अब जो गिनती में रह गए इसके अलावा, तो यहाँ पे आपको एक ट्रायंगल, दो ट्रायंगल, तीन ट्रायंगल और चार ट्रायंगल बनता हुआ दिखाई दे रहा है, यानी कि नौ प्लस क्या हो जाएगा यहाँ पे, चार हो जाएंगे। तो क्या इसके अलावा भी कोई अतिरिक्त यहाँ पे त्रिभुज बनता हुआ दिखाई दे रहा है? तो बात कर लेते हैं इसके अतिरिक्त बनने वाले त्रिभुज की। तो अगर आप यहाँ पे ध्यान देंगे तो एक त्रिभुज ये बन रहा है और एक त्रिभुज आपका ये बन रहा है, जो कि गिनती में रह गए थे।
तो इस प्रकार यहाँ पे आप देख सकते हैं नौ चार तेरह दो पंद्रह, यानी कि इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। क्लियर। तो आसान सा क्वेश्चन था, बस आपको जरूरत है तो नंबर ऑफ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करने की। बाकी कॉन्सेप्ट के लिए आप सेशन देख चुके हैं और जिन भी बच्चों के सेशन रह गए हैं तो मैं यही रिक्वेस्ट करूंगा कि एटलीस्ट आपको एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में काउंटिंग ऑफ फिगर पर बेस्ड देखने को मिलेगा। तो अगर आप सेशन अटेंड करते हैं, नंबर ऑफ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करते हैं, तो आपको एग्जाम में क्वेश्चन बनाने में कोई भी कठिनाई नहीं होने वाली है। चलिए बात कर लेते हैं यहाँ पे अगले पूछे गए प्रश्न की, जो कि आपका बेस्ड है किस पर, मिरर इमेज पर। तो मिरर इमेज की अगर हम बात करें तो वाटर इमेज वाले ऑप्शंस को हम लोग यहाँ पे क्या करते चलेंगे, एलिमिनेट करते चलेंगे। यानी कि ए आपका एलिमिनेट हो रहा है किसके कारण से, टी के कारण से। बी आपका एलिमिनेट हो रहा है किसके कारण से, एफ के कारण से। इसके अलावा अगर हम बात करें तो आपका डी भी एलिमिनेट हो रहा है यहाँ पे टी के कारण। सीक्वेंस अगर आप देखेंगे यहाँ पे तो M V T K R D और एफ। क्लियर। तो ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो देखने से ही अगर आप यहाँ पे नंबर ऑफ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करके जा रहे हैं एग्जाम में तो देखकर ही आप क्या करेंगे, ऑप्शंस को एलिमिनेट कर पाएंगे, आपको पूरा बनाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। चलिए बात कर लेते हैं यहाँ पे अगले प्रश्न की। तो अगले यदि प्रश्न की बात करें तो जैसे कि यहाँ पे आप देख पा रहे हैं 16, 12 एंड 32, यानी कि अगर हम बात करें 16, 12 और 32 में जो आपको संबंध दिखाई दे रहा है, यहाँ पे आपको वही संबंध दिए गए विकल्पों में से किसी एक पेयर में आपको यहाँ पे निकालना है। तो संबंध की अगर हम बात करें, जैसे कि 16 अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो एक तो आपको नजर आएगा कि ये 4 का क्या होता है, स्क्वायर होता है। मार्कर का कलर मैं यहाँ पे चेंज कर ले रहा हूँ। 16 यहाँ पे आपको 4 का स्क्वायर बनता हुआ दिखाई दे रहा है। अगर हम बात करें तो 4 के बाद हम नेक्स्ट नंबर से इसको क्या कर रहे हैं, मल्टीप्लाई कर रहे हैं 4 के प्रीवियस नंबर से, तो हमें मिल जा रहा है अगला नंबर 12। और 4 3 7 और एक 8 से मल्टीप्लाई करेंगे तो मिल जाएगा 32। या फिर आप इसको कह सकते हैं कि 4 into four, four into three, four into eight करने पे आपको ये नंबर्स मिलते हुए दिखाई दे रहे हैं। यानी कि इस प्रकार का रिलेशन हमें जिन भी पेयर में बनता हुआ दिखाई देगा हम उस पर्टिकुलर ऑप्शन के साथ में जाएंगे। तो यहाँ पे अगर हम बात करें 56 की, तो 14 फोर ज़ा 56, लेकिन 14 थ्री ज़ा आपको 24, यानी कि इस ऑप्शन के साथ में हम नहीं जा सकते। नाइन, नेक्स्ट ऑप्शन की बात करें तो नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स, नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन, लेकिन नाइन एट ज़ा सेवेंटी टू आपको आगे दिखाई नहीं दे रहा है। नेक्स्ट वन अगर हम बात करें तो नाइनटीन फोर ज़ा नाइनटीन थ्री ज़ा, लेकिन नाइनटीन एट ज़ा आपको बनता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है, क्योंकि आपको यूनिट डिजिट यहाँ पे 2 बनती हुई दिखाई देगी। इसी प्रकार नेक्स्ट ऑप्शन की हम बात करें तो फाइव फोर ज़ा फाइव थ्री ज़ा, लेकिन फाइव एट ज़ा आपको बनता हुआ दिखाई नहीं दे रहा, यानी कि यहाँ पे कुछ और लॉजिक आपको लगता हुआ दिखाई दे रहा है। और कई बार इस प्रकार के प्रश्न में हम स्टक्ड हो जाते हैं एग्जाम में, तो हमें टाइम वेस्ट नहीं करना, हमें क्या करना है, मार्क फॉर रिव्यू करके आगे बढ़ जाना है। चलिए देखते हैं और यहाँ पे क्या लॉजिक लग सकता है।
इसके अलावा अगर हम बात करें तो अगर हम 16 में से 16 डिवाइडेड बाई 4 को माइनस कर दें, यानी कि वैल्यू हमें मिल जाएगी कितनी, 12। अब अगर हम बात करें यहाँ पे 12 को हम मल्टीप्लाई कर दें किससे, 3 से, और इसमें से अगर हम 4 घटा दें तो अगेन वैल्यू मिल जाएगी हमें 32। देखते हैं क्या इस प्रकार का कोई रिलेशन, फिर से समझने का प्रयास करिए। यहाँ पे हमने क्या किया, 16 में से 16 डिवाइडेड बाई 4 की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 4 आ जाएगी, उसको हमने माइनस किया तो वैल्यू मिल गई हमें कितनी, 12। 12 को हमने क्या किया, 3 से, अभी हमने क्या किया, 16 को हमने 4 से भाग दिया तो जो वैल्यू मिली उसको हमने 16 में से क्या कर दिया, घटा दिया। अब 12 को हम क्या कर रहे हैं, 3 से गुणा कर दे रहे हैं तो वैल्यू मिल जा रही है हमें कितनी, 36, और इसमें से हम क्या कर दे रहे हैं, 4 को माइनस कर दे रहे हैं, यानी 4 को हम घटा दे रहे हैं। इसी प्रकार अगर हम बात करें यहाँ पे तो पहला विकल्प तो बनेगा नहीं, दूसरे विकल्प के साथ अगर हम जाते हैं तो 36 डिवाइडेड बाई 4 यानी कि 9 को अगर हम माइनस करते हैं तो वैल्यू मिल जा रही है हमें कितनी, 27। अब 27 इंटू हम क्या करेंगे, 4 करेंगे, सॉरी 27 इंटू हम क्या करेंगे, 3 करेंगे। 20 जिस प्रकार हमने 12 इंटू क्या किया, 3 किया, 27 इंटू हम क्या करेंगे, 3 करेंगे तो वैल्यू मिलेगी हमें कितनी, 81। और 81 में से अगर हम 4 को घटाते हैं तो वैल्यू मिल जाएगी हमें कितनी, 77। यानी इस प्रकार से ये आपका लॉजिक यहाँ पे लगता हुआ दिखाई दे रहा है। हालांकि लॉजिक थोड़ा सा यहाँ पे कॉम्प्लिकेटेड है। अगर हम बात करें करेक्ट ऑप्शन की तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी। बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। अगले दिन मैं प्रश्न की बात करूं तो यहाँ पे बोला गया ना certain code language safety is coded as 95। तो फटाफट से क्या करना है, गिवन वर्ड को यहाँ पे लिखना है S A F T Y. Safety की अगर हम बात करें तो क्या लिखा गया यहाँ पे 95 आपको लिखा हुआ दिखाई दे रहा है। अगर हम बात करें इनकी प्लेस वैल्यू की 19, 1, 6, 20 और 25। पहली प्रायोरिटी ये होती है कि हम प्लेस वैल्यू का सम करके यहाँ पे देख लेते हैं, या इनमें कुछ एस ए एफ ई है। एक सेकंड, चलिए S A F E T Y. Place value की अगर हम बात करें तो 19, 1, 6, 5, 20 और 25। अगर ये हमें प्लेस वैल्यू से बनता हुआ नहीं दिखाई देता तो हम क्या करते हैं, इनके अपोजिट लेटर की प्लेस वैल्यू से इसको बनाने का प्रयास करेंगे। यानी कि यहाँ पे अगर हम बात करें तो एस का अपोजिट होता है एच, प्लेस वैल्यू की बात करें तो कितना होता है 8, ए का opposite letter Z, place value की बात करें तो 26, एफ का opposite letter U, place value की बात करें तो 21, ई का हो जाएगा वी 22, टी का हो जाएगा जी 7 और वाई का हो जाएगा बी यानी कि 2।
सबसे पहले हम बात करेंगे प्लेस वैल्यू की। तो प्लेस वैल्यू की अगर हम बात करें तो 20, 20, 40 और 25, पैंसठ, पैंसठ, पाँच, सत्तर और छः, छिहत्तर, यानी कि यहाँ से जो हमें नंबर बनता हुआ दिखाई दे रहा है वो हमें बनता हुआ दिखाई दे रहा है कितना, 76। यहाँ से हमें 95 बनता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। अब हम बात करेंगे इनके अपोजिट लेटर के प्लेस वैल्यू की। अपोजिट लेटर की अगर हम प्लेस वैल्यू की बात करें यहाँ पे तो 22, 22, 7, 29, 1, 30, 30, 20, 50, 50, 20, 60, 60 और अगर हम बात करें 10, 70, <clears throat> ये हो जाएगा आपका बीस तिहाई साठ, साठ, दस, सत्तर, सत्तर के बाद अगर हम बात करें तो यहाँ पे बचता है आपका नौ, सात, सोलह, एट्टी सिक्स। ना तो ये 86 से बनता हुआ दिखाई दे रहा, ना तो ये 76 से आपको बनता हुआ दिखाई दे रहा है। यानी कि अगर हम बात करें इनमें नंबर ऑफ लेटर्स को अगर हम जोड़ेंगे तो भी बनता हुआ नहीं दिखाई दे रहा, नंबर ऑफ वॉवेल या नंबर ऑफ कॉन्सोनेंट्स को भी हम जोड़े या घटाएं तो भी हमें बनता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। यानी कि यहाँ पे कुछ आपको डिफरेंट लॉजिक लगता हुआ दिखाई दे सकता है। तो वेरियस टाइप्स के जो लॉजिक हम लोगों ने पढ़े हैं उसको हम लोग यहाँ पे एप्लीकेबल करेंगे। लेकिन अगर इस प्रकार के क्वेश्चन में आप एग्जाम में फंसते हो तो ऐसे प्रश्नों को आप लोग क्या करेंगे, मार्क फॉर रिव्यू करेंगे। जैसे कि प्रीवियस क्वेश्चन आपका आप देखने को मिला, इसी प्रकार इस पर्टिकुलर क्वेश्चन की अगर हम बात करें, इस प्रकार का अगर आपको क्वेश्चन देखने को मिलता है तो ऐसे प्रश्नों को आप मार्क फॉर रिव्यू करेंगे और लास्ट में अटेम्प्ट करेंगे। चलिए लॉजिक की बात कर लेते हैं। <clears throat> यहाँ पे कुछ मैंने काउंटिंग में मिस्टेक करी है, देख लेते हैं। सात दो नौ दो ग्यारह एक बारह छः अट्ठारह और आठ छब्बीस करेक्ट है, छः कैरी जाएगा दो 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 चार दो छः दो आठ, ठीक है करेक्ट है। और किस प्रकार से इसको हम बना सकते हैं, 95 <clears throat> नौ छः पंद्रह, पंद्रह छः इक्कीस। अगर हम वॉवेल के अपोजिट लेटर को लेते हैं, कॉन्सोनेंट के लेटर्स को ले, लेते हैं तो यूनिट डिजिट से चेक करते हैं, नौ छः पंद्रह, पंद्रह छः इक्कीस, इक्कीस और दो तेईस, यानी कि तीन, ओके तीन दो पाँच। वॉवेल कॉन्सोनेंट तो नहीं, लेकिन देखो यहाँ से आपको यूनिट डिजिट बनता हुआ दिखाई दे रहा है, ध्यान दीजिए। सेम अप्लीकेबल करके हम लोग देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, this one and this one. तो अगर हम बात करें 19 प्लस 26 की, तो 19 प्लस 26 की वैल्यू आपको देखने को मिलेगी कितनी, 45। 45 प्लस 6 की बात करोगे तो कितना हो जाएगा, 51। 51 प्लस 22 की बात करोगे तो 73।
Seventy three plus twenty, ninety three plus two, ninety five, यानी इस प्रकार से यहाँ पे आपको 95 बनता हुआ दिखाई दे रहा है। तो सेम हम लोग यहाँ पे एक्सपेंड पे भी, एक्सपेंड के एक्सपेंड के लेटर्स की प्लेस वैल्यू पे भी अब अप्लीकेबल करके देखेंगे। अगर यहाँ पे 87 बनता हुआ दिखाई दिया तो गैदर के लिए भी हम लोग क्या करेंगे, सेम लॉजिक अप्लाई करेंगे। तो एक्सपेंड की अगर हम प्लेस वैल्यू की बात करें लेटर्स की, तो फटाफट से लिख लेते हैं यहाँ पे पाँच, चौबीस, सोलह, एक, चौदह और चार। अपोजिट लेटर की बात करें तो बाईस, पाँच, सत्ताईस, चौबीस, तीन, सत्ताईस, सोलह और ग्यारह, सत्ताईस, छब्बीस और एक, सत्ताईस, चौदह और तेरह, सत्ताईस, तेईस और चार, सत्ताईस। यूनिट डिजिट से अगर इसको हम चेक करें तो पाँच, तीन, आठ, छः, चौदह और छः, बीस, चार, चौबीस, तीन, सत्ताईस, यानी कि यूनिट डिजिट से आपको बनता हुआ दिखाई दे रहा है। बात करेंगे अगर हम यहाँ पे गैदर, गैदर के लेटर्स की प्लेस वैल्यू की, तो ये हो जाएगा आपका सात, सात, एक, आठ, यहाँ पे प्लेस वैल्यू हो गई बीस, बीस के बाद आठ, यहाँ पे हो गई पाँच और ये हो गई अट्ठारह। अपोजिट लेटर्स की अगर हम बात करें तो ये हो जाएगा आपका बीस, यहाँ पे हो जाएगा आपका छब्बीस, यहाँ पे हो जाएगा आपका सात, यहाँ पे हो जाएगा आपका उन्नीस, यहाँ पे हो जाएगा आपका बाईस और यहाँ पे हो जाएगा नौ। तो सात छः तेरह, यानी कि छब्बीस और सात की बात करें तो छब्बीस सात बत्तीस और बीस बावन, बावन और बीस की बात करें तो बहत्तर में से घटाओगे तो इकहत्तर, इकहत्तर और पाँच की बात करें तो हो जाएगा आपका छिहत्तर और नौ, चौ छिहत्तर और नौ पिचासी। फिर से देखो सात, छब्बीस और सात तैंतीस, thirty three, thirty three plus twenty fifty three, fifty three plus nineteen seventy two, seventy five plus nine eighty four, यानी कि ऑप्शन नंबर ए आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। लॉजिक थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, लेकिन अगर हम बात करें तो यहाँ पे ही के एग्जाम में पूछे गए प्रश्न पत्र का क्वेश्चन है। आप देख सकते हैं कि किस प्रकार से आपको लॉजिक यहाँ पे लगता हुआ दिखाई दे रहा है। वेरियस टाइप के लॉजिक्स यहाँ पे बनते हैं जो कई बार एग्जाम में क्रैक नहीं होते हैं। तो ऐसे क्वेश्चंस में क्या सीखेंगे आप लोग यहाँ पे सेशन से कि बहुत ज़्यादा समय वेस्ट नहीं करना है और बेहतर क्या है कि हम ऐसे लॉजिक्स के साथ में फैमिलियर रहें ताकि एटलीस्ट हम इस प्रकार से भी एग्जाम हॉल में सोच पाएँ कि प्रश्न को ऐसे भी बनाया जा सकता है। अगर हम लॉजिक के साथ में फैमिलियर ही नहीं रहेंगे तो एग्जाम में हम इस प्रकार से क्वेश्चन को बनाया जा सकता है, हम सोच भी नहीं पाएंगे और कहीं ना कहीं ऐसे प्रश्न हमसे फिर बनने से रहे। चलिए बात करेंगे अगले प्रश्न की। अगले प्रश्न की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपको ऑड वन आउट चुनना है। सुस्त, आलसी, फुर्तीला, निष्क्रिय, तो यहाँ पे क्लियर आप देख सकते हैं ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। बाकी सब क्या है आपके सिनोनिम्स है।
चलिए, इस प्रकार के प्रश्न को लास्ट सेशन में भी मैंने डिस्कस किया था। तो सबसे पहले क्या करेंगे हम लोग, नंबर ऑफ एलिमेंट्स को काउंट करेंगे। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अट्ठारह उन्नीस बीस इक्कीस बाईस तेईस चौबीस, यानी कि या तो छः छः के चार ग्रुप या तो चार चार के छः ग्रुप्स में इनको बांटना है। नंबर ऑफ एलिमेंट्स की अगर हम बात करें तो आपको बी यहाँ पे दो बार दिखाई दे रहा है, तो इसको हम लोग डबल काउंटिंग करते हैं। यहाँ पे सी हो गया, ई हो गया, के हो गया और एफ, यानी कि नंबर ऑफ एलिमेंट्स आपको यहाँ पे छह बनते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो छह छह के चार ग्रुप्स में इनको बांटेंगे। दो दो चार दो छः, दो दो चार दो छः, दो दो चार दो छः, छः छः के चार ग्रुप्स में बढ़ गए। तो आप देख सकते हैं सभी का लास्ट एलिमेंट आपको के दिखाई दे रहा है एक्सेप्ट थर्ड ग्रुप। सभी का फर्स्ट और सेकंड एलिमेंट आपको बी दिखाई दे रहा है except first and second group. फिर हम बात करें तीसरा एलिमेंट सी दिखाई दे रहा है, थर्ड ग्रुप में नहीं था। चौथा एलिमेंट ई दिखाई दे रहा है, सेकंड ग्रुप में नहीं था और फोर्थ ग्रुप में नहीं था। और बात करें पांचवें एलिमेंट की तो एफ दिखाई दे रहा है जो कि आपका फर्स्ट ग्रुप में नहीं था। इस प्रकार आंसर की अगर हम बात करें तो क्या हो जाएगा, B F B E C K E. तो आप यहां देख सकते हैं clearly B F B E C K E, B F B E C K E, यानी कि ऑप्शन नंबर डी में आपको बनता हुआ दिखाई, सॉरी ऑप्शन नंबर सी में यहाँ पे आपको बनता हुआ दिखाई दे रहा है। क्लियर? तो आसानी से आप ऐसे प्रश्नों को बना सकते हैं अगर आपने नंबर ऑफ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करी है। समय भी आपका बचेगा क्योंकि आपको यहाँ पे बहुत ज़्यादा सोचने की जरूरत नहीं पड़ेगी कि चार चार के छह ग्रुप्स में डिवाइड करना है या छह छह के चार के ग्रुप्स में डिवाइड करना है। तो आपका अप्रोच क्या होना चाहिए, फटाफट से इसको देखेंगे। नंबर ऑफ एलिमेंट्स को पूरा आपको बनाने की जरूरत नहीं, स्क्रीन पे ही आपको क्या करना है, स्क्रीन पे ही इनको दिमाग में ही छः छः के चार ग्रुप्स में अगर आपने बांटा होता तो आपको समझ में आ जाता कि एक सभी ग्रुप में क्या बन, आ, सेम एलिमेंट आपको बनते हुए दिखाई दे रहे हैं as well as on the same position, और आसानी से आप यहाँ पे ऑप्शन, ऑप्शन में से जो करेक्ट ऑप्शन है उसको आप चूज कर पाते। चलिए यहाँ पे अगर हम बात करें सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, फिर सेवन का स्क्वायर, नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन, नाइन का स्क्वायर नहीं, एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर, एट का स्क्वायर, यानी ऑप्शन नंबर बी का हो जाएगा राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। ऑड वन आउट, बात करेंगे प्लेस वैल्यू की, सत्रह तीन बीस तीन तेईस तीन छब्बीस चौबीस तीन सत्ताईस, फिर एक से हो गया चार तीन, यानी फिर से तीन का डिफरेंस तीन दो दो प्लस तीन पाँच प्लस तीन आठ प्लस तीन ग्यारह, चौदह तीन, यही वाला आपका हो जाएगा आंसर। चौदह प्लस दो यहाँ पे सोलह है, चौदह प्लस तीन की बात करें तो सत्रह, यानी कि क्यू की प्लेस वैल्यू होती है सोलह प्लस तीन उन्नीस, उन्नीस प्लस तीन बाईस, यानी कि ऑप्शन नंबर डी का हो जाएगा राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। एम्बेडेड फिगर, चलिए एम्बेडेड फिगर की अगर हम बात करें तो सबसे पहले आपको क्या करना है, इस प्रकार के दो स्क्वायर फाइंड करने हैं।
इस प्रकार के अगर हम दो स्क्वायर्स की बात करें तो ए आपका एलिमिनेट हो जाएगा, बी में आपको बनता हुआ दिखाई दे रहा है यहाँ पे, लेकिन इसके बाद वाली आकृति की बात करें तो यहाँ पे आपको लाइन बनती हुई दिखाई नहीं दे रही है, यानी कि ये भी क्या हो जाएगा आपका एलिमिनेट हो जाएगा। बात करेंगे ऑप्शन नंबर सी की, और अगर हम बात करें तो ये लाइन भी आपको यहाँ पे प्रॉपर बनती हुई दिखाई दे रही है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। चलिए बात करेंगे अगले प्रश्न की। अगले प्रश्न की अगर हम बात करें तो इनमें से ऑड को चुनना है। तो सबसे पहले मैंने ऐसे प्रश्नों में बताया कि आप क्या करेंगे, डिफरेंस पे काम करेंगे और यूनिट डिजिट से ही आप यहाँ पे डिफरेंस को निकालेंगे। तो सात में से तीन गया चार, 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 सभी में यूनिट डिजिट आपको चार बनती हुई दिखाई दे रही है। यहाँ पे अगर हम बात करें नेक्स्ट डिजिट की तो तीन में से जीरो गए तीन, बारह में से नौ गए तीन, चार में से एक गया तीन और दो में से जीरो गए दो, यानी कि ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। आप पूरा यहाँ पे डिफरेंस निकाल के भी चेक कर सकते हैं, क्योंकि सभी में आपको अगर हम बात करें दो डिजिट आपको सेम देखने को मिल रही है, यानी कि अगर हम बात करें ऑप्शन डी में आपको यहाँ पे लास्ट डिजिट और सेकंड लास्ट डिजिट आपको सेम देखने को नहीं मिली, तो आप यहीं से इसको क्या कर सकते थे, आंसर मार्क करके आगे बढ़ सकते थे। चलिए कहीं पे भी अगर आपको ऐसा लगता है कि कोई और लॉजिक हो सकता है तो मार्क फॉर रिव्यू आप दो तरीके से यूज कर सकते हैं। एक, आप उस पर्टिकुलर ऑप्शन को सेलेक्ट करके मार्क फॉर रिव्यू करिए, जैसे कि अभी आप इस क्वेश्चन में, बाद में आपके पास बचा हुआ टाइम है तो आप उसको वेरीफाई भी कर लीजिए। और एक, आप क्वेश्चन को केवल मार्क फॉर रिव्यू करेंगे, यानी कि उस पर्टिकुलर ऑप्शन को आप टिक नहीं करेंगे, उसको मार्क फॉर रिव्यू करेंगे, यानी कि उस क्वेश्चन में आपको कुछ भी नहीं समझ में आ रहा है कि क्या लॉजिक लग रहा है, तो उस केस में आप केवल मार्क फॉर रिव्यू करके क्या करेंगे, आगे बढ़ जाएंगे। लास्ट में इस क्वेश्चन को आप केवल ओवरव्यू करना होगा इस क्वेश्चन को, और इस क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो इस क्वेश्चन को आपको पूरा बनाना होगा। तो जिस प्रकार से आपके पास समय की अवेलेबिलिटी होगी उस प्रकार से आप क्या करेंगे, प्रश्नों पे अपना समय देंगे। बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। तो अगले क्वेश्चन में मुझे नहीं लगता कि किसी को कोई कठिनाई होगी, आसानी से आप इस क्वेश्चन को बना पाए होंगे। डिक्शनरी ऑर्डर पर बेस्ड क्वेश्चन है। सबसे पहले अगर हम बात करें तो एस यू आपको सब में क्या दिखाई दे रहा है, सिमिलर दिखाई दे रहा है। इसके बाद आपको ऑप्शन नंबर सॉरी यहाँ पे फोर में सी दिखाई दे रहा है, थ्री में सी दिखाई दे रहा है और फर्स्ट में सी दिखाई दे रहा है। डबल सी डबल सी, उसके बाद ई तो सबसे पहले आ जाएगा वन, फिर आपको देखने को मिलेगा थ्री, फिर आपको देखने को मिलेगा फोर। वन थ्री फोर की बात करें तो ये ऑप्शन कैंसिल, ये ऑप्शन कैंसिल, बचे अपने पास दो ऑप्शन।
इसके बाद देखने को मिलेगा अपने को सिक्स, इसको देखने की जरूरत नहीं है। इसके बाद हम बात करेंगे टू और फाइव की। तो टू और फाइव की अगर हम बात करें तो एस यू डबल आर के बाद मिलेगा ई, यानी कि पहले क्या आएगा आपका टू आएगा। Option number A right answer हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। तो इस प्रकार से अगर हम बात करें तो आपने देखा कि पूरे के पूरे अगर हम यहाँ पे 25 प्रश्नों की बात करें तो इनमें से दो से तीन ऐसे प्रश्न हैं जहाँ पे आप कहीं ना कहीं एग्जाम हॉल में क्या करते हैं, स्ट्रगल करते हैं। तो उन प्रश्नों में बहुत ज़्यादा समय देने से क्या होता है कि टाइम की आपके पास कमी होती है और जिन प्रश्नों को आप बना सकते थे उन प्रश्नों तक आप पहुंच ही नहीं पाते, या किसी दूसरे सब्जेक्ट में आप क्या करेंगे फिर समय के अभाव के कारण हड़बड़ी में आप गलतियां करते हैं। तो जो भी क्वेश्चन बनने वाले हैं, मैंने कहा मान लेते हैं पच्चीस में से 25 में से अगर हमसे यहाँ पे 18 से 20 क्वेश्चन भी बन रहे हैं विद इन सेवन टू एट और टेन मिनट्स, आसानी से अगर आप मॉक टेस्ट देते होंगे तो आसानी से आप देखेंगे कि आप बना सकते हैं। बाकी के बचे हुए सात आठ प्रश्नों को आप मार्क फॉर रिव्यू करते जाइए और डेफिनेटली आपके पास टाइम बचना ही बचना है। सेम अप्रोच आप मैथ्स के लिए भी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, यानी कि जिन भी क्वेश्चन में आपको लग रहा है कि बहुत लेंदी है, बहुत ज़्यादा टाइम टेकिंग है, तो आप क्या करिए, पहले जो कम समय में बचने वाले, बनने वाले आपके प्रश्न हैं उन प्रश्नों को आप बनाइए, बाकी के भी आप सेक्शंस को अटेम्प्ट करिए और आप देखेंगे कि आपके पास आसानी से यहाँ पे लगभग 20 मिनट या 20 मिनट से अधिक का समय आपके पास बचा हुआ होगा, जो भी आपके यहाँ पे 8 से 10 प्रश्न रह जाते हैं उनके लिए। और उन प्रश्नों को आप बिना किसी प्रेशर के आसानी से बना सकते हैं। क्यों? क्योंकि आपका यहाँ पे अगर हम बात करें तो आप पाएंगे कि लगभग 80% पोर्शन तो आप ऑलरेडी कवर अप कर चुके हैं, यानी कि आप 80% से ज़्यादा के पोर्शन को बना चुके हैं और जो समय बचा है वो आपके पास लगभग 33% का समय है, जबकि आपके पास बचे हुए प्रश्न जो हैं वो लगभग 20% के आसपास हैं। तो आप इस प्रकार से कॉन्फिडेंस के साथ बाकी के प्रश्नों को बना पाएंगे आराम से कूल माइंड होकर के। जितने प्रश्न बाकी के बनते हैं वो आपके लिए क्या होगा, प्लस पॉइंट होगा। यहाँ पे अगर हम रीजनिंग की बात करें, इस प्रकार से अगर आपको पेपर देखने को मिलता है तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो कह सकते हैं कि 22 से 24 प्रश्न भी आपका एक अच्छा स्कोर माना जाएगा, अच्छा स्कोर में कंसीडर किया जाएगा। तो ज़रूरी नहीं कि हम पूरे के पूरे 25 के 25 ही प्रश्न बना करके आए, कसम खा के बैठ जाएं कि रीजनिंग में जब तक 25 नहीं बनेगा हम आगे बढ़ेंगे ही नहीं। बिल्कुल टारगेट यहाँ पे हमारा 25 का ही होगा। टारगेट हम 25 प्रश्नों को बनाने का ही रखेंगे, लेकिन जो उनको बनाने का तरीका और अप्रोच है ना वो थोड़ा सा हमारा अलग होगा। यानी कि हम बिल्कुल यहाँ पे जिद पकड़ करके नहीं बैठना है कि जब तक एक सेक्शन में 25 क्वेश्चन नहीं बनेंगे तब तक दूसरे सेक्शन को हमें टच नहीं करना, अटेम्प्ट नहीं करना। नहीं, ये गलती बिल्कुल नहीं करना है। एक प्रॉपर स्ट्रेटजी के साथ, और स्ट्रेटजी आप कहाँ बनाएंगे, मॉक टेस्ट में। पूरी एक प्रॉपर स्ट्रेटजी के साथ आप मॉक टेस्ट देंगे, मॉक टेस्ट को आप सॉल्व करेंगे। किसी क्वेश्चन में आपको डाउट आता है तो उसको आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे हमसे डिस्कस कर सकते हैं।
और उसी स्ट्रेटजी के तहत आप अपना इंप्रूवमेंट होता हुआ भी देखेंगे और सेम स्ट्रेटजी को आपको कहाँ फॉलो करना है, आपके एग्जाम हॉल में। एग्जाम हॉल में जाकर के कोई भी प्रैक्टिकल मत करने लगना, जितना प्रैक्टिकल करना है एग्जाम से पहले मॉक में आप प्रैक्टिकल कर सकते हैं। आप यहाँ पे प्रैक्टिस सेशन को बना सकते हैं, आपको तरीका मैंने बता दिया है, आप तरीके से 25 क्वेश्चन बना सकते हैं, देख सकते हैं कि आप कितने समय में बना सकते हैं, कितना ज़्यादा से ज़्यादा नंबर ऑफ क्वेश्चन आप अटेम्प्ट कर सकते हैं। एग्जाम हॉल में जाकर के आपको प्रैक्टिकल करने की आवश्यकता बिल्कुल नहीं। क्लियर? तो इसी प्रकार से हम लोग आगे की सेशंस को भी कंटिन्यू करेंगे। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट सेशन में कुछ और अमेजिंग और इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस के साथ। Thank you.